हेलो यूटूब फैमिली, कैसे हैं आप सब मिर करती हों, आप सब अच्छे होंगे, स्वास्थ होंगे अपनी जिन्दकी में मास्थ होंगे आज हम बनाएंगे साबुदाना के पापर, तो मैंने एक कप लिया है साबुदाना और इसमें मैंने डाल दिया है पानी और इसे मैं अच्छे से धोलूंगी तो इसमें मैं अब डालूंगी दो कप पानी और दो घंटे के लिए रखूंगी इसे तो हमारे दो घंटे हो चुके हैं तो देखिए हमारा साबुदाना काफी फूल चुका है तो देखिये、 इस तरीके से फूल चुका है हमारा साबु दाना तो अब हम लेंगे एक बड़ा भागो ना, तो जो ये साबु दाना है, हम इसको सारे को इसमें डाल देंगे, और इसमें मैं डालोंगी पानी, एक साबु दाना में मैंने पांच कप पानी लिया है तो देखें मैं पांच कप पानी डाल दूँगी इसमें और अब गैस चला के इसको हाई फ्लेम पर मैं इसे रख दूँगी इसे हमने हाई फ्लेम पर ही पकाना है तो फ्रेंट्स जब तक हमारा साबू दाना पक रहा है आप मेरी वीडियो को लाइक, शियर एंड सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है तो मैं इसमें एक चम्मच डालूँगी नमक और एक चम्मच डालूँगी मैं इसमें जीरा आप चाहें तो इसमें मिर्च भी डाल सकते हैं पर मैंने मिर्च नहीं डाली बच्चों को यही फ्लेवर परसंद है जीरे का और नमक का हाई फ्लेम पर हमने इसे चलाते रहना है वरना हमारे साबू दाना इसके तलबे में लग जाएंगे तो देखिए मारे साबू दाना पक चुका है आप चाहें तो इस तरीके से ही साबू दाना के पापड बना सकते हैं अब मैं इसे ठंडा होने दूँगी और इसको मैं मिक्सी में पीस लूँगी तो देखिए मैंने पीस लिया है साबू दाने को तो अब मैं इसे एक बाल में इसे डाल लूँगी तो देखिए इस तरीक का बेश्ट बन चुका है हमारे साब उनाने को तो मैंने लिया है एक ये पास एक फटा पड़ा हुआ तो मैंने उसे लिये लिया और मैंने बृस से तेल लगा लिया है और मेरे पास ये कुछ चूडियां पड़ी थी ये वेस्ट चूडियां है तो मैं इनी से सारे पापड को बनाऊंगी क्योंकि इससे हमारी एक तो पापड की जो सेफ है वो तच्छी आती है बैसे हमारे पापड टेड़े मेड़े हो जाते हैं इससे हमारे पापड टेड़े मेरे नहीं होंगे हमारे विल्कुल एक ही से में हमारे पापड बनेंगे तो इसी तरीके से मैं सारे पापड को बना लूँगी तो फ्रेंड्स ये पापड मैं सियाम के टाइम पर बना रही हूँ क्योंकि आज मुझे दिन में कुछ काम था तो इसलिए मैं पापड दिन में नहीं बना पाई तो ये हैस्याम का टाइम पाँच बच चुके हैं तो मैं इस टाइम पे ये पापड बना रूँगी और सारी रात की खुँँगी आप इन पापड को सुबह ही बनाए ताकि हमारे एक दिन में ही ये पापड बन कर त्यार हो चुके